Hello everyone, welcome to Study Explosion. आज हम पॉलिटी का न्यू टॉपिक करने जा रहे हैं जिसका नाम है Sources of Indian Constitution, यानी कि Borrowed फीचर। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से क्या-क्या लिया है वो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले जानिए कि टोटल कितनी कंट्रीज़ हैं जिनसे इंडिया ने अपने फीचर अडॉप्ट किए हैं। तो टोटल कंट्रीज़ हैं टेन, ठीक है। कौन कौन सी? तो सबसे पहले है यूके, यानी कि यूनाइटेड किंगडम, जिसको इंग्लैंड कहते हैं, यूनाइटेड किंगडम। इनसे क्या क्या लिए देखिए, सबसे पहले लिया इनसे पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट, पार्लियामेंट्री हिंदी में कहे तो संसदीय सरकार, ठीक है। नेक्स्ट इनसे लिया है rule of law, rule of law यानी कि कानून का शासन, ठीक है। नेक्स्ट लिया है legislative, legislative procedure, procedure, legislative procedure यानी कि having the power to make law, law बनाने की पावर्स। नेक्स्ट लिया है सिंगल सिटीजनशिप यानी कि सिंगल नागरिकता, ठीक है। और लिया है कैबिनेट सिस्टम, कैबिनेट सिस्टम जिसको हम मंत्रिमंडल प्रणाली कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लिया है पार्लियामेंट्री प्रिविलेज, प्रिविलेजेस जिसको हिंदी में कहते हैं संसदीय विशेषाधिकार, ठीक है। और लिया है बाईकैमरलिज्म, बाईकैमरलिज्म, बाईकैमरलिज्म क्या है? टू सेपरेट असेंबलीज, जैसे किसी राज्य की लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है, यानी कि विधान परिषद और विधान सभा, विधान परिषद और विधानसभा। इसको जिस राज्य में ये दोनों हो, दोनों असेंबली हो, उसको कहते हैं बाई कैमरलिज्म। तो ये सारे फीचर हमने लिए हैं इंग्लैंड से, यूके से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आयरलैंड। आयरलैंड, तो देखिए आयरलैंड से क्या क्या लिया। तो सबसे पहले लिया directive principles of state policy, directive principles of state policy, इसको हिंदी में क्या कहते हैं? राज्य नीति का निर्देशक सिद्धांत, ठीक है। और क्या लिया इनसे? और लिया method of election of the president, method of election of the president. पहले मैं आपको डिटेल से बता देता हूँ, फिर हम इन पे एमसीक्यू करेंगे ताकि आपका साथ साथ रिवाइज भी हो जाएगा, ठीक है। तो method of election of president क्या है? राष्ट्रपति के निर्वाचन की विधि, ठीक है। और क्या लिया है? और लिया है members nomination to the Rajya Sabha by the president, members nomination to the Rajya Sabha by the president, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के राज्यसभा के लिए सदस्य का नामांकन करना, ठीक है। और ये सब मेथड लिए, ये सब फीचर लिए हैं हमने किससे? आयरलैंड से। नेक्स्ट है third country USA, United State of America. तो देखिए यूएसए से क्या क्या लिया है। तो सबसे पहले लिया है impeachment of the president, impeachment of the president, राष्ट्रपति पर महाभियोग, ठीक है। नेक्स्ट लिया है function of president and vice president, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का कार्य, functions of president and vice president. Next है removal of removal of supreme court and high court जजेस, हाई कोर्ट जजेस।
सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के सभी जजों को हटा देना, ठीक है। नेक्स्ट है फंडामेंटल राइट्स, जिसको मौलिक अधिकार कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी फंडामेंटल राइट्स, जिसको क्या कहते हैं, मौलिक अधिकार। नेक्स्ट लिया है जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू जिसको न्यायिक समीक्षा कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। नेक्स्ट लिया है the preamble of the constitution, जिसको संविधान की प्रस्तावना कहते हैं, प्रेम्बल ऑफ the constitution. ये सभी पिक्चर हमने लिए हैं किससे, USA, United State of America से। नेक्स्ट कंट्री है कनाडा। तो देखिए कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या लिया है। तो सबसे पहले जितनी भी पावर्स हैं वो सभी कनाडा से ली गई है। नेक्स्ट है centre appoint the governor at the state, centre appoints the governor at the states, ठीक है, गवर्नर्स एट the state. केंद्र राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति करता है, ठीक है। सेंटर क्या करता है, गवर्नर की नियुक्ति करता है स्टेट में। नेक्स्ट लिया है advisory jurisdiction of the Supreme Court, advisory jurisdiction of the Supreme Court, सर्वोच्च न्यायालय के सलाहकार जिसको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कंट्री है ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से क्या क्या लिया है। तो सबसे पहले कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैक्सिमम टाइम पेपर में आया है, ठीक है। कंकरेंट लिस्ट किससे ली गई है। नेक्स्ट लिया है joint sitting of the two houses, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, जॉइंट sitting of the two houses, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कहते हैं जिसको, ठीक है, जो आर्टिकल 108 में आता है। जब मैं आपको आर्टिकल करवाऊंगा उसमें मैं सारे एक्सप्लेनेशन कर दूंगा, ठीक है, सारे डिटेल से समझा दूंगा। नेक्स्ट ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया है? Freedom of trade and commerce, freedom of trade and commerce, व्यापार की स्वतंत्रता, ये सारे फीचर हमने लिए हैं ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। नेक्स्ट कंट्री है यूएसएसआर, जिसको सोवियत यूनियन कहते थे, ठीक है, और नो अब इसे क्या कहते हैं, नाउ रशिया, ठीक है। तो रशिया से क्या क्या लिया है? तो सबसे पहले लिया है रशिया से फंडामेंटल ड्यूटीज़, जिसको मौलिक कर्तव्य कहते हैं, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़। नेक्स्ट है France, concept of republic, republic का कंसेप्ट जो है वो फ्रांस से लिया गया है। और idea of, ideals of liberty, equality and fraternity, liberty, equality and fraternity, fraternity, ये मैंने आपको प्रेम्बल में डिटेल से समझा दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है जर्मनी। तो जर्मनी से क्या है? Suspension of fundamental rights during emergency, आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकार का निलंबन, ठीक है, suspension of fundamental right during emergency. Next है आपका साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका, तो साउथ अफ्रीका से क्या लिया गया है? Election of member of Rajya Sabha, Rajya Sabha के सदस्यों का चुनाव, election of members of Rajya Sabha, Rajya Sabha के सदस्यों का चुनाव।
नेक्स्ट साउथ अफ्रीका से क्या लिया है? Amendment of the constitution, amendment of the constitution, जिसको हिंदी में कहते हैं संविधान का संशोधन, संविधान का संशोधन, ठीक है। और लास्ट कंट्री है जापान, जापान जिससे क्या लिया है? Concept of procedure establish by law, concept लिया है इसका प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ। तो ये सारे फीचर हमने टेन कंट्रीज से लिए लिए हैं, ठीक है। चलिए अब इन पे एमसीक्यू लगाते हैं। देखिए first question, which of the following is the feature of the constitution of the United Kingdom, यानी कि इंग्लैंड। तो कहते हैं कौन सा फीचर है जो हमने यूनाइटेड किंगडम से फॉलो किया है, ठीक है, तो वो है सिंगल सिटीजनशिप, ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट इसका ऑप्शन है फंडामेंटल ड्यूटीज़, तो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हमने ली हैं यूएसएसआर यानी कि रशिया से, ठीक है। नेक्स्ट है कॉन्कुरेंट लिस्ट, तो कॉन्कुरेंट लिस्ट हमने ली है ऑस्ट्रेलिया से। और लास्ट है directive principle of state policy जो हमने लिया है आयरलैंड से, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Single citizenship. Next question देखिए, the feature of quasi federal government system in the constitution of India is borrowed from the constitution of which country. कहते हैं कि जो अर्ध संघीय सरकार प्रणाली की विशेषता है वो किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the concept of judicial review in constitution of India has been taken from the constitution of which country. कहते हैं जो न्याय समीक्षा है हमारे संविधान की वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो वो लिया गया है USA, United State of America, option D. Next question है, the Indian constitution includes borrowed feature from how many country. India के संविधान में जो भी बारोड फीचर लिए गए हैं वो कितने देशों से लिए गए हैं? तो जब मैंने आपको स्टार्टिंग में समझा दिया पूरे देश से क्या-क्या लिया गया है, तो टोटल कंट्रीज कितनी थी? टेन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the principle of liberty, equality and fraternity of the Indian constitution are borrowed from the constitution. किस कॉन्स्टिट्यूशन, किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से हमने लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी लिया है? तो ये लिया है फ्रांस से, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is not a source of the Indian constitution. ये जो फोर ऑप्शन है आपके सामने, इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का स्रोत नहीं है? ठीक है, तो देखिए मैंने आपको टोटल कंट्रीज बताई हैं कितनी हैं जिनसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने बारोड फीचर लिए हैं। तो उसमें फ्रांस भी था, आयरलैंड भी था, USA United State of America भी था, तो डेनमार्क नहीं था। तो उन्होंने पूछा not a source, जो नहीं है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? Option D.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, India constitution provision of indirect election of Rajya Sabha members. Rajya Sabha के सदस्यों की इलेक्शन जो है वो किस देश से अडॉप्ट की गई है? तो वो की गई है साउथ अफ्रीका से। तो मैं आपको बता दूं, ये जो जितने भी फीचर अडॉप्ट किए हैं, जितने भी फीचर अडॉप्ट किए हैं, तो ये किस एक्ट के जरिए किए गए हैं? तो ये किए गए हैं आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, from which country has the Indian constitution derived the provision of five year plan. तो फाइव ईयर प्लान किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है? तो ये लिया है यूएसएसआर यानी कि रशिया, रशिया से, ठीक है। अब ऑप्शन ए है USA, United State of America. तो यूएसए से क्या क्या लिया है वो मैंने आपको स्टार्टिंग में पूरा डिटेल से समझा दिया है। साउथ अफ्रीका से क्या लिया है, आयरलैंड से क्या लिया है, तो वो आप स्टार्टिंग से मैं चाहता हूँ कि डिटेल से पढ़ लीजिए और फिर, फिर आप एमसीक्यू लगाइए ताकि आपका साथ साथ रिवाइज भी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, from which which constitution has the fundamental rights in the Indian constitution drawn. Fundamental right किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए हैं? तो option A United States, United States से लिए हैं ऑप्शन ए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which part of the Indian constitution is inspired by the constitution of Germany. तो जर्मनी के कॉन्स्टिट्यूशन, जर्मनी के संविधान से कौन सा फीचर अडॉप्ट किया है? तो वो है suspension of fundamental right during the emergency. देश में इमरजेंसी होने पे फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड कर देना, वो लिया गया है जर्मनी से, ऑप्शन डी। और मैं आपको क्वेश्चन पूछूं कि ड्यूरिंग द इमरजेंसी, जब देश में कोई इमरजेंसी हो, ड्यूरिंग द इमरजेंसी कौन से दो आर्टिकल हैं जो सस्पेंड नहीं होते? तो आर्टिकल 20 और 21 ड्यूरिंग द इमरजेंसी सस्पेंड नहीं होते, ठीक है। अब आर्टिकल 20 और 21 में क्या है ये मैं आपको जब आर्टिकल पढ़ाऊंगा उसमें डिटेल से समझा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the idea of rule of law, the idea of rule of law in the Indian constitution has been taken from which of this constitution. तो किस कॉन्स्टिट्यूशन, किस संविधान से idea of rule of law लिया गया है? तो ये लिया गया है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि यूके से, यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम आ जाए या इंग्लैंड आ जाए या फिर ब्रिटेन आ जाए, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, provision of first past the post in Indian constitution has been adopted from the constitution of. कहते हैं कि किस संविधान से भारतीय संविधान में first past the post, post से पहले का प्रावधान अपनाया गया है। ठीक है, तो यह अपनाया गया है ऑप्शन सी, ब्रिटेन से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the concept of federation with strong centre in the Indian constitution has been taken from. भारतीय संविधान, भारतीय संविधान में मजबूत केंद्र वाले संघ संघ की अवधारणा किससे ली गई है? तो यह लिया गया है ऑप्शन बी, कनाडा से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, from which of the following country has freedom of trade feature taken by the Indian constitution. किस देश से व्यापार की स्वतंत्रता का फीचर लिया गया है भारतीय संविधान में? ठीक है, तो ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, from which country constitution has Indian constitution borrowed the feature of fundamental right. Fundamental right मौलिक अधिकार किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए हैं? तो ये लिए गए हैं यूएसए, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fundamental duties in the Indian constitution has been adopted from. कहते हैं कि जो मौलिक कर्तव्य हैं वो किस देश के कॉन्स्टिट्यूशन, किस देश के संविधान से लिए गए हैं भारतीय संविधान ने। ठीक है, तो यह लिए हैं यूएसएसआर, यूनाइटेड मतलब सोवियत यूनियन में से, जिसको रशिया कहते हैं। ठीक है, रशिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the concept of directive principles in Indian constitution has been taken from. Directive principle of Indian constitution, राज्य नीति का निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यह लिया गया है आयरलैंड, ऑप्शन सी से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the parliamentary government concept of the constitution of India was taken from which country. कहते हैं कि जो संसदीय सरकार का कंसेप्ट है वो किस देश के संविधान से भारतीय संविधान ने लिया है? तो ये लिया है इंग्लैंड से। ठीक है, यानी कि यूनाइटेड किंगडम से, यूके से, यूनाइटेड किंगडम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fundamental duties of the Indian constitution is taken from the constitution of which country. ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक कर्तव्य, जो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य है वो किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ऑप्शन है आपके सामने United Kingdom, United State of America, Soviet Union और ऑस्ट्रेलिया। तो ये लिया गया है सोवियत यूनियन, यानी कि यूएसएसआर, जिसको क्या कहते हैं, रशिया। तो ये रशिया से लिया गया है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है, the emergency provisions mention in the Indian constitution are taken from which the constitution of which country. आपातकालीन प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये लिया है जर्मनी से। ठीक है, तो ये थे आपके MCQ based on borrowed feature. Next class में हम किसी और टॉपिक पे एमसीक्यू करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you class.